अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज हम रिक्रिएट करने वाले हैं Maria B का ये neck design जो कि विंटर्स के लिए बेस्ट है। तो शुरू करते हैं वीडियो। हम हमने अपना सिंपल सा नेक बनाना है। पहले 3.3 का हमने नेक बनाना है। 3 पॉइंट हमने इसकी विड्थ ली है, 3 पॉइंट इसकी लेंथ ली है। इसको पहले हमने ड्रा कर लेना है। इसको हमने शेप दे लेनी है, अच्छे से गोलाई दे लेनी है, जिस तरह सिंपल से नेक को देते हैं।
डेढ़ इंच पे या दो इंच पे हमने ये मार्क लगा लेना। यहाँ पे तक हमारा बैन आएगा जो हमने पीछे से लगाना है। और गले की लेंथ हमने लेनी है छः से सात इंच तक हमने गले की लेंथ ले लेनी है। और फिर उसको हमने मेल्टिंग सी शेप दे देनी है। पहले हमने एक ड्रॉप शेप ड्रा करनी है।
बस इसी तरह हमने इस
पे बेल्टिंग से शेप्स ड्रा करनी है। आप इनको थोड़ा ज़्यादा डीप भी कर सकते हो, थोड़ा खुला भी कर सकते हो, तो वो आपकी चॉइस के अकॉर्डिंग है। आप इसको इस तरह से ड्रा कर लो और इसकी हमने साइड लाइन ड्रा कर लेनी है कटिंग के लिए जो हमें चाहिए।
सिंपल इसकी हमने अपने मार्क्स पे कटिंग कर लिया है, अंदर से भी कटिंग कर लिया और बाहर से भी इसको सिंपल कट कर लिया है। अब इसको हमने कपड़े के ऊपर पेस्ट करना है और इसको प्रेस कर लेना है। अब वो एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल के हमने इसको इसके ऊपर फोल्ड करना है कपड़े को और इस पर स्टिचिंग लगा लेनी है ताकि ये कपड़ा पीछे फोल्ड ना हो। अब अब हमने अपनी कुर्ती पे इसको पेस्ट करना है और इस पर हमने स्टिचिंग लगानी है। हमने इसको सेंटर से पेस्ट किया है और इस पर हमने स्टिचिंग लगाई है। पहले मैंने सेंटर वाली लाइन लगाई है, आप देख सकते हो वीडियो में। और हमारे जो सबसे मिडल वाला है ना पोर्शन, इसमें इतना फासला होना चाहिए कि हम इसको कटिंग कर सकें सिलाई लगाने के बाद। तो यहाँ से हमने इसको छोड़ दिया, डेढ़ इंच पे जो हमारा निशान था उसको छोड़ के हमने सिलाई लगानी है, मतलब उसको स्टिचिंग नहीं लगानी क्योंकि यहाँ पे हमारा बैन आएगा वो इसको खुद ही कवर कर लेगा। हमने ये सारी स्टिचिंग्स लगा लेनी है।
अब हमने गले को अपने को सेंटर में से सारे एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल लेना है और इसमें हमने छोटे छोटे से कट्स लगाने हैं। कट्स लगाए बगैर ये गला बिल्कुल भी नीटनेस से सीधा नहीं होगा। इसमें कट्स लगाना बहुत ज़रूरी है। आपने ये छोटे छोटे से कट्स बहुत ही एहतियात से और क्लोज़ क्लोज़ करके लगा लेने हैं। अब हमने इसको पीछे कर लेना है।
इसको सीधा करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है, तो इसके लिए हमने एक कोई ऐसी चीज़ यूज़ करनी है जिससे ये बहुत अच्छे से सीधा हो जाए। मतलब आप पेंसिल यूज़ कर लो, आप कोई और टूल यूज़ कर लो जो बारीक हो और आसानी से इसके ना कॉर्नर्स को बाहर निकाल सके। तो ये इसको हमने सीधा करके प्रेस कर लेना। अच्छे से प्रेस करने के बाद इसकी लुक देखते हैं। ये है इसकी सिंपल वाली लुक जो प्रेसिंग के बाद आई है, जो कि बहुत क्यूट लग रही है। ये जो मैंने कपड़ा अंदर फोल्ड किया है, यहाँ पे हमारा बैंड लगेगा और इसमें हमारी अंदर लगेगी ये लेस। लेस हमने बिल्कुल बारीक सी वाली लेस लेनी है, जितना बारीक लेंगे उतना अच्छा। शोल्डर्स को हमने कर लिया है जॉइंट और पीछे से हमने हाफ इंच कपड़ा निकाल लिया। ये आपको कपड़ा नज़र आ रहा होगा, इसको निकाल लिया।
अब हमें इसके लिए बैंड की कटिंग करनी है जो कि बिल्कुल सीधा कटेगा, इसमें कोई कर्व नहीं होगा। हमने टू इंच का इसका बैंड कट कर लेना है। इसमें हमारा सिलाई का मार्जिन भी है, इसलिए टू इंच का हमने बैंड कट कर लिया है। इसको हमने सिंपल सीधे कपड़े पे पेस्ट कर लेना है। ये इस तरह से लगेगा। इसको हमने कपड़े पे पेस्ट कर लेना है और कपड़े की कर लेनी है कटिंग। इसका हमने प्रेस करके सेंटर निकाल लिया। उस सेंटर से हमने इसको रख के स्टिचिंग शुरू करनी है इसकी। हमने हमारी शर्ट की जो बैक है उसका सेंटर और इस पैन का सेंटर हमने रख के साथ में और इसको स्टिचिंग लगानी है। जब दूसरी साइड से स्टिचिंग लगाएंगे ना तब मैं आपको बताऊंगी कि शोल्डर वाली स्टिचिंग को हमने पीछे की तरफ फोल्ड करके ना फिर स्टिचिंग लगानी है और इसमें इतना कपड़ा छोड़ना है कि ये ऊपर से जो हम इसको कवर करने के लिए कपड़ा लगाएंगे वो भी इसमें आ जाए। ये देखिए शोल्डर की स्टिचिंग आई है बीच में, उसको हमने बैक फोल्ड करके और इसको सिलाई लगा ली है। अब हमने इस कपड़े को सीधा कर लेना है और इस पर हमने दूसरा इस तरह से इसकी शेप बनेगी और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है ना वो सिलाई में आ जाएगा।
अब हम अपने बैंड के नीचे कोई भी कपड़ा रख के ना उसको हमने स्टिचिंग लगा लेनी है। सीधा सा कपड़ा लेके ना उसको हमने अपने बैंड के साथ साथ स्टिचिंग लगानी है। बैंड की आप सिलाई देख सकती हो कि हमारे बुकरम के ऊपर सिलाई लग रही है। दोनों साइड से हमने बुकरम के ऊपर सिलाई लगाई, टू इंच का बैंड कट किया था। तो इसको हमने सिंपल इस तरह से स्टिच कर लेना है और इसमें से एक्स्ट्रा सारे कपड़े को हमने कटिंग कर देना है। वो मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह से कट करना है। सारे एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देना है। कॉर्नर से हमने इसको एक्स्ट्रा कट कर देना और यहाँ से थोड़ा सा छोड़ के ना मार्जिन जो अंदर फोल्ड करके अब इसको या तरपाई कर लें आप, या चाहे आप इस पर स्टिचिंग लगा लें। इस तरह से हमने इसको बनाना है। और उसके बाद जो इसका मेन काम है ना वो है इस पर लेस लगानी है हमने। फिर
इसकी प्रॉपर शेप बनने के बाद इस पर हमने लेस लगानी की है। बैंड के सेंटर से बैक से हमने लेस लगाना शुरू की है इसकी। तो लेस लगाते हुए थोड़ी सी प्रॉब्लम आपको होगी, जब कर्व्स आएंगे ना, वो लॉन्ग वाले कर्व्स आएंगे, वहाँ से लगाते थोड़ी प्रॉब्लम होगी। एहतियात से अपने आहिस्ता आहिस्ता आराम से लगानी है, बस इसमें ही टाइम लगेगा आपका, बाकी आपका नेक जल्दी बन जाएगा। मुझे टाइम लगा था इसलिए मैं आपको बता रही हूँ कि इसमें टाइम लगेगा। अगर आप बहुत अच्छे से लगा लेते हो तो आपको इसमें बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा, बहुत ही ईजी है। और यहाँ पे मैं आपको एक बात बताना चाहूँगी जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप जब ये नेक बनाओ ना तो आपने बुकरम, लेडीज़ बुकरम नहीं लेनी, आपने जेंट्स बुकरम लेनी है, जिसको हमारी ज़ुबान में मर्दाना चेपी बोलते हैं।
उससे हमारा ये होगा कि गले की जो मेल्टिंग सी शेप है ना वो ख़राब नहीं होगी, ये पीछे की तरफ फोल्ड नहीं होगा। और ये हमारी फाइनल लुक देख सकते हैं आप, काफ़ी क्यूट लग रहा है गला। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।